तो दोस्तो आज 12 April 2024 बजार में आज काफी जादा गिरावट देखने को मिला जहां पे 5050 क्लोजिंग दिया 22,500 के जर्स्ट उपर कैसे भी करके अपने आपको होल्ड करते हुए 22,519 पॉइंट पे लगबग 1.03% गिरावट के साथ और ये जो गिरावट आज हुआ है न ये आ जोबाल मार्केट का हाल चाल, FISDS का डेटा, बट मार्केट प्रेडिक्शन वाला पार्ट इस वीडियो में हम कवर नहीं करेंगे, बिकास कल और परसू, Saturday, Sunday, बजार क्लोज रहेगा, वो हला पार्ट हम बात करेंगे, Monday, फिर से जब बजार उपेन होगा, उसके टिक पहले स Sunday रात को, ठीक है, तो चलिए दोस्तों एक एक करके शुरुआत करते हैं, जो important updates है, सबसे पहले चलिए देख लेता है, market analyst द्वारा क्या statement दिया कि upcoming trading week पे बजार किस तरफ move कर सकता है, तो दोस्तों ध्यान से देखना इस topic को cover किया, शेर खान नाम करके एक domestic brokerage की तरफ से एक इनके according आज nifty 50 जिस लेबल के उपर closing दिया, because आज एक बहुत ही crucial लेबल 22,600 को break किया, शुरुआत में लग रहा था कि शायद break नहीं करेगा, sustain कर जाएगा, unfortunately second up में break दिया, और 22,500 को cover closing देने के कारण, immediate जो resistance दोस्तों shift हो चुका है, 22,620 से लेके 22,600 इनके according, इस लेबल को अगर successfully break करके उपर पहुंच गया, तो उस case में 22,710 से लेके 22,600 तक जाने का chance है, और नीची की तरब जो crucial support level mention किया, इन्होंने 22,370 के आसपास, बाकि दोस्तों आपको क्या लग दाए कि upcoming trading week पे बजार किस तरब move करेगा, please दोस्तों अपना valuable opinion शेर किजे, comment के through comment box में, same topic को भी cover किया, दूसरे एक और analyst ने अपने point of view रखा, technical view, bear drag nifty closer 22,500, support at 22,370, दो दूसरे analyst द्वारा भी same चीज़ मेंशन किया, कि अगर नीचे गिरावाट होता है, तो अलगबग 22,370 पे support मिलेगा, और उपर की तरब अगर move किया, strong resistance level मेंशन किया, 22,620 से लेके 22,600 के आसपा हो, जैसे कि आपको मालूम होगा, आज से लगबग 2 दिन पहले, US का CPI inflation data out हुआ, और काफी खराब था, बट आज की डेट पे दोस्तों, इंडिया की CPI inflation rate बहुती बढ़िया था, बहुती बढ़िया मैं बोलूँगा, because last कुछ महीनों का मैं बोलूँगा, बहुती डाउन ह चाता हूं कि लास्ट कुछ महीनों की जो ट्रैक रेकॉर्ड है, यहाँ पर देख लिजे, एक बार 4.81 परसन आया था, उसके बाद देखिए, इस लेवल पर नहीं आया था, बीच में थोड़ा डाउन हुआ था, और इस बार देखिए, जो एक्चुल आया है, 4.85 परसन, ज होड़ा है, चाहे GDP ग्रोथ हो, या CPL inflation rate हो, वो तो सब कुछ ठीक है, वहाँ पर दोस्तों कोई भी दिक्कत नहीं है, प्रॉब्लेम होड़ा है, बेसिकली बाहर में, इंडिया के बाहर, चाहे वो Middle East हो सकता है, चाहे वो US हो सकता है, वहाँ पर बेसिकली जो आप बोल सकते ह है, वहाँ पर हो रहा है, और जिसका impact हम यह देखने को मिला लगा था, इंडियार मार्केट पे, बेसिकली इंडियार की डोमेस्टिक दोस्तों कुछ भी प्रॉब्लेम नहीं है, दूसरा जो अच्छी अपडेट यह है कि आज की डेट पे अपडेट आया, लास्ट टरिंग यह दो अच्छी अपडेट है, अब देखें, दोनों अपडेट के साथ साथ बहुत सारे खराब अपडेट भी है, चलिए, एक एक करके आपको मैं लेके चलता हूँ, सबसे पहला जो नेगेटिव अपडेट यह है कि US मार्केट में फिर से क्रैश हो रहा है, जैसकि आप द देखेंगे, मैं आपको रिफ्रेश करके दिखाता हूँ, यह देखें, नास्डाक कॉंपोजिट मोर्देन 1.65% हो चुका है, फिलाल बात करें, तो इसके पीछे बेसिकली जो डीजन है, दोस्तों, एरान और इसराइल के बीच में कभी भी जंग शुरुआद हो सकता है, मै पहले भी मैं आपको बार-बार अलर्ट किया था, कि देखें, बीच में रमजान था, तो अब देखें, यह सारे मुस्लिम कंट्रीज है, और वहां पे बहुती मतब, बहुती मतब अच्छे दिन होते हैं, तो जिसके कारण रुक गया था इरान, अभी जो यूएस की जो करके देखें, जब क्या बोलता है, उसे तालिबान आपकानिस्तन को पर अटक करने वाला था, तब भी हमने देखा था, सेम चीज़ यहां पर अडविजरी जारी किया था, इस बार भी आप देख सकते हो, इरान कुट अटक इसराइल इन 48 और्स, और उसके साथ साथ देखे जो चाहिए, eeran हो सकता है, इसराइल हो सकता है, या middle送 country में, जाने की लिए दोस्तो alert जारी कर दिया, वर्निंग दे दिया, जैसे कि आप देख सकते हो, रशिय उक्य हो गया, issue travel warning over, इसराइल- Iran tension, तो कहिन हैं कहीं दोस्तो कभी भी कुछ भी हो सकता है, और यह हो के भी रह आएगा क्योंकि देखे एक तरफ नितन्याहु यानि इसराइल की जो मुखिया है उनकी तरफ से कोई भी रोकने का मतलब जो लगातार इंवेट हो रहा है गाजा पटीकंदर उसको रोकने का नाम नहीं है दूसरा देखिए यहां पर इरान भी लगातार यहां पर मतलब इस्राइल को प्राटक करने की सोच रहे एक और में आपको न्यूज देखाता हूं यह देखिए नितन यहू में टॉप ऑफिशियल एस फियर ओफ इरान अटक और इस्राइल ग्रो तो बेसिकली बात यह है कि इस्राइल की फोज जो है वो भी तैयार बैठा है कि इरान कभी भी आटक हो सकता है एक और न्यूज में आपको दिखाता हूं यह देखिए यह यह इस की तरफ से इस इशू ट्रवल वर्निंग फोर इस्राइल विट इरान अटक बिलीवट टू बी इंटिमेंट एंड फिय इसलिए क्योंकि यह जो इरान है ना अब जब यहां पर इरान जुद मतब जो जंग में शामिल होगा सिर्फ इरान नहीं बल्कि जितने भी वहां पर मिल्लिस्टन कंट्री है सौधी हो गया इराक हो गया सब वहां पर शामिल हो जाएगा एक के बाद एक और इसके थू क्या होगा जो ओयल प्राइज है यह देखे मेर बात को ध्यान सुनना ब्रेन क्रूट की जो प्राइस है वह लगाता स्पाइक होगा और लेडी इसका जलग भी आमें देखने को मिल गया मैं आपको दिखाना चाहता हूं यह देखे ब्रेन कुट कहां पे आज अपना फिप्रीक् बगरा रोग दिया जाएगा और इंडिया जैसे जो इंपोर्ट करते हैं बाहर की देशों में ब्रेन कुट या कुट आयल उसमें दोस्तों बहुत ज़्यादा महेंगा ही बढ़ जाएगा और सीधा सीधे इंपेक्ट आगा कहां पे इंडिया की इंफलेशन रेट पे इंफ साल की बॉंड दील है वहां पे हलका फुल का कमजोरी बड़ से और ज्यादा नीचे होना चाहिए अब बात करेंगे इंडिया की कुछ इंपॉर्टेंट कंपनीज जो इस मार्केट में लिस्टड है जैसे की विप्र लिमिटेट एडियर वर्शन में भी आप देख सेंब द सब्सक्राइब आपको देखा रहा हूं यह देखे 10 बच के 28 मीड रात का अपडेट है यह देखे 22,452 पॉइंट पे और आपके जान करेंगे बता के रखना चाहता हूं कि जो है नॉर्मल निफ्टी 50 से 500 उपर ही चलता है तो आप थोड़ा क्यलकूलेट करके देख लिजे निफ्टी 50 आज क्लोजिंग दिया अपके 22,500 की उपर और अभी गिफ्टी चल रहा है 22,454 पर तो मतलब होना एक्चुली नीचे ही है मतलब बहुत नीचे ठीक है तो मतलब अगर बीच में देखिए Saturday Sunday है और यहां पे जो 48 आवर्स की निर्देश ची का जारी किया या हाई आप अब अब बहुत किया है इसमें दोस्तों कभी भी कुछ भी हो सकता है और आप सभी को में देखे मैं रिक्वेस्ट करूंगा चैनल की सा जूरे जरूर रहे चैनल को सबस्क्राइब करके रखिए जब भी इस से रिडेट कुछ भी अपडेट आ जाएगा निउस आ आप उसी जाता हँ पॉइंट कि आज की डेट पर एफेस्ट द्वारा बंपर सेलिंग देखने को मैं आप सोच भी नहीं सकते एफस्ट ने कितना सेल किया मालूम है आट हजार सताइस करोर का देख लिजे आट हजार सताइस करोर का सेल दोस्तों एक दिन में किया आज एक द इस्राइली टॉप इंडिक्स ओपन रहा था इसमें भी क्रेश वा था 1.64 परसेंट के आसपास हो फिलो से क्लियर हो चुका है आचा यहां पे वीडियो को वाइंड आप करने से वहले एक और मैं आपको पॉइंट बता के रखना चाहते हैं कल परसू बजार क्लोज रहेगा तो कल सेटर्डे के दिन और परसू संडे के दिन में आपको सेम वीडियो में सारे दस वाली वीडियो वीडियो अगर वार शुरू हो गया इरान ने अटक कर दिया तो उस टॉपिक वीडियो आएगा आध को तो सबसे बहले कवर करेंगे आधर रवाइस इरेडा ने अच्पीसी को भी कवर कर सकते हैं बाकि दोस्तों कोई भी आपका डाउट्स बगार है कोई भी पूछना है कोई श्यार कवरें कमेंट के दूप पूछिए फिलाल इस वीडियो को वाइंड आप करते हो टेक केर illsबता ज्यार कर दो डवाइस जयार आपिला है बाहता है fps वाइंगा जेख दोस्तों के थाई है को फोस्तों के विलाई है जे ल Smash Rhonda दियां के मिला ओड़ बीले बहाता है का वह बीले के जया बहा है है झा ओे एक रधर